कैसे काम करते हैं रूफ टॉप वेंटिलेटर फेक्ट्रियों या गोदामों की छटों पर आपने गोल मशीन लगी हुई देखी होगी यह हवा की गती के अनुसार दिन रात घूमती रहती है कभी आपने सोचा है कि आखिर यह क्या होती है और इसका काम क्या होता है दरसल यह कोई हाई टेक्नोलोजी वाली मशीन नहीं है यह एक तरीके का वेंटिलेशन पंखा है इसमें बिजली की मोटर का कुछ खास काम नहीं होता है किसी भी बड़े से बरामदे गोदाम में वेंटिलेशन के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है यह विशेशकर टिन शेल्टर में ज्यादा इस्तेमाल किये जाते है इन्हें टर्बो वेंटिलेटर या रूफ टॉप वेंटिलेटर भी कहा जाता है यह काफी धीरे चलते हैं और कार खानों या फैक्ट्रियों के अंदर की गर्म हवा को बाहर निकालने का काम करते हैं जब भी गर्म हवा उपर जाती है तो इसके जरिये हवा बाहर निकलती है यह धीरे धीरे घूमते रहते हैं इन में लगे बलके खास तरह के होते हैं. हवा के अनुरूपी ये साइट बदल कर घूमने लगते हैं.